एक आवाज जो आप सुनते हैं अक्सर रेड्यू पर, एल्यूजन पर, इंटरनेट पर, वो मधूर आवाज चाहि राजे इस्तरिये स्वतंतरता दिवस हो, चाहिए राजे इस्तरिये मनाया जाने वाला गंतंतर दिवस हो चाहिए सिक्षक दिवस हो एक मदूर आवाज सोचते होंगे आवाज किस लेडिज की है किस इस्तरी की है किस नारी की है आज उहे व्यक्तित्व है हमारे साथ है हम उनसे बाचित करना चाहेंगे नमस्कार और सारे देश वासियों को आज 14 सेतंबर हिंदी देवस के मौके पर पहुत पहुत सारी शुब काम नाए आपका सुम नाम मेरा नाम डॉक्टर जोती जोशी शुरुवात के बहुत लमबी कहानी है लेकिन बहुत संख्षेप में दो या तीन पंक्तियों में यह कहानी आपको कह देती हूँ शायद सुनने में बहुत अच्छी नहीं लगेगी यह कहानी बीस दिन की जब मेरी बच्ची थी तो मेरे पती जो साइंटिस्ट थे सेंटरल ड्राउंड वाटर बोर्ड में उनका देहा वसान हो गया चार साल का बेटा और बीस दिन की बच्ची और जब बेटा सोला साल का हुआ तो उसकी भी एक एकसिडेंट में डेथ हो गई यहां से शुरुआत होती है जोती के उद्गोशना कारे की मैं बहुत सीवियर डिप्रेशन में चली गई शायद किसी से सामन्य बातचीद भी मैं नहीं कर पाती थी लेकिन उसी समय मुझे एक मौका मिला चोटे से समारों के उद्गोशना कारे का मैंने उस उद्गोशना कारे को किया और उसके बाद राजधानी जैपूर में आ गई माननी मुख्यमंतरी महोदय ने मुझे उद्गोशना कारे से प्रभावित होकर यहीं पर न्यूक्ति दी और उसके बाद से लगातार पीछे मुड़कर नहीं देगा कुछ भी ओ अगर संगर्स की आवाज ताकत वर है तो आपकी आवाज को कौई नहीं दबा सकता शिक्षा कहां पर हुई आपकी अंध्य परदेश में हुई मैंने इस कच्षा में उसमें मैंने में एमसी किया और मैं ईक साधारन ग्रिहनी की तरह थी लेकिन पती की मृत्यू के बाद फिर मुझे लगा कि मुझे और आगे कुछ करना है उसके बाद मैंने Human Rights मानवा धिकार में फिर सनातकोतर की डिक्री ली उसके बाद मेरा जी नहीं भरा मुझे लगा कि मुझे पिएसडी करनी है तो मैंने समाज शास्तर में प्राइबेट कैंडिडेट होते हुए फिर सनातकोतर किया और उसमें मैंने युनिवर्सेटी टॉप किया गोल्ड मैडल लिया और उसके बाद मैंने पिएसडी के उपाधी ली राजस्तान से जुड़ाओ कब से है जन्म आपका मद्यप्रदेश में हुआ राजस्तान कब आए नेम नारानी जोशी जो सुखाडिया विश्य विद्याले में राजस्तानी के विभागा ध्यक्ष रहे मैं उनकी एकलोती पुत्रवधू रही हूँ इस वक्त वो दुनिया में नहीं है लेकिन ऐसे परिवार में मेरा विभा हुआ उसके बाद राजस्तान से जुड़ाओ अपनी मिट्टी से जुड़ाओ तो होता ही है उद्गोशिका के रूप में हिंदी भाषा का चैन और हिंदी भाषा में पूर्टया लगबग हिंदी का चैन कैसे परबंद कर पाते हो इन सब्दों का मुझे शुरू से ही हिंदी बहुत प्यारी भाषा लगती है और जब उ अपने उद्गोशना कारे किया अपने उद्गोशना की इंदी में फून दिया बहुत बड़ी उपलबदी और आज हम ऐसे वक्तित्व से आपको मुलाकात करवा रहे हैं रूबरू करवा रहे हैं जिन्होंने कॉमन वेल्ट से लेकर अंतराष्ट्री राष्ट्री समारों म सत्यता का मेरा नाम है एक सफेदी का मेरा नाम है एक सच्चाई का मेरा एक अपने आप में यूग है राजपूताने की ऐसी घराने की ऐसी बहु जिसने अपने बालों को खोल कर ये कहा तो कहो तो केश विख रामा और कहो धरे के सरिय भечат ऐसा राजपूताना के ऐसी रानी का ऐसा उद्गोश आज हम महिला सशक्तिकरण की बात करते हैं तो उस शताबदी में हजारों लाखों महिलाओं के लिए क्या वो महिला सशक्तिकरण नहीं था? मतलब परिवार को छोड़के अपने इस्वर की कामना करना और उनके लिए संतों के साथ बेट कर बजन किर्टन करना पंदरी सताबदी में 1498 में का जब दोर था और अब तो 21 सदी है आज भी घुंगट में रहती है हमारी भूग आज आप देखिए कि आज लगभग 400 बच्चों को सम्मानित किया गया जो बच्चे पूरे राजस्थान से कोने कोने से दरो दिवार लांग कर यहां पहुँचे थे हिंदी में 100 में से 100 शत प्रतिक्षत अंक उनके अभिवावक गण भी यहां मौजूद थे इतने सारे बच्चों का जो वातावरन था मानिनी मुख्य मंतरी जी उनके साथ मौजूद थे उन बच्चों को देखकर जो आपने कवी की बात की हमारे देश की कवयत्री सुभतरा कुमारी चोहान जी उनकी कई कवीत आये हैं, आपने भी सुनी होगी चार पंक्तिया मैं सुनाती हूँ इन बच्चों को देख देखकर मुझे बार-बार याद आ रही थी कि बार-बार आती है मुझको मधूर याद बच्पन तेरी गया ले गया तू जीवन की सबसे मस्त खुशी मेरी चिंता रहित खेलना खाना वै फिरना निर्भै स्वच्चन्द कैसे भूला जा सकता है बच्पन का अतलिता अनन्द सुबद्रा कुमारी चोहान महादेवी वर्मा की सकी थी सहली थी और बहुत अच्छा कावे उन्होंने इंदी साहिते को भेट किया आप इतने मन संचालन करते हैं बड़े बड़े राष्ठे नेताओं के भी और कोरोनाकाल में भी आपकी प्रेस कोनफरेंस में आपके अवाज सुनने को मिली बहुत सारे संचालन मैं करती हूँ लेकिन कुछ जो समारों होते हैं वो आपके बहुत दिल के करीब होते हैं जैसा कि रास्चे विज्ञान मेले का वो मौका कलाम सहाब उसमें मुख्याती थी के बतौर और शुद्ध हिंदी में उद्धोशना करे और उद्धोशना करे के बाद कलाम सहाब का मेरे नजदीक आकर एक कोमल से सपश कोमल से हथे ली और ये कहना कि हिंदी में इतना अच्छा उद्धोशना करे मैंने आज तक नहीं सुना शायद मेरे जीवन में मैं कभी नहीं भूला पाऊंगे उनकी शड़ों को राश्टपती एपीजे अबदुल कलाम भारत के सबसे अच्छे राश्टपती में सामिल और उनका सानीदे मिला उनके सामने मन संचालन किया और उनका जो एक आसिरवाद सरूब उनको जो सब्द कहें हैं वो कह रहें मैं नहीं बूलूँगी एक और मुझे वाकिया याद आता है आधार काड जो आज बहुत आवश्चक चीज़ है आधार काड की जब लॉंचिंग हुई थी उस बड़े समारोह को करने का मौका भी मुझे मिला था उस समय ततकालीन प्रधान मंतरी मनमोहन सिंग जी और कॉंग्रेस अध्यक्ष सोनिय गांधी जी और सारे लोग उसमें मौजूद थे और उसका लाइव टलिकास्ट पूरे देश भर में हुआ था उसके संचलन कारे मुझे मिला प्रतम आधार वितरन कहां गया था प्रतम आधार वितरन हुआ था उसके बाद दृतिय जो आधार की वरशिगाट हुई थी मैं को ये बता दू कि दूदू में ये समार हो आयोजेत हुआ था राजस्थान के दूदू में लगभग 10,000 से जादा महिलाएं और इतने सारे लोग उसमें मौजूद थे दूतिय आधार की वर्षगार्ट पर राजस्थान के 10 सर्वशेष्ट कलेक्टर्स को वहां सम्मानित किय अभी 400 बच्चों का कारिकरम था आप मन से उद्गोसिका के रूप में कारिकर रहे थे आपकी बात मुझे जो बहुत अची लगी कि आपको आउसक्तिया हो किस परकार इस छेतर में आना है कैसे समझना है कैसे आगे बढ़ना है ये प्रेंडना देने का काम मैं बहुत कम लो करने का बार की उद्घोशना कारे से एक शीचा कपR plugins को इन अनुखाओं मिलता है नई जानकारी मिलती है इन जानकारियों को इन अनुखाओं को मैंने संजोया है लेकिन अब वक्त है उस नई पीड़ी को ये जिम्मेदरी सौपने का तो बहुत सारे बच्चों को आजकल ज जो एंकर होते हैं, वो उध्गोष्णा कारे जब करते हैं, तो बहुत धूम धालज़ा का हिंदी, अंग्रेजी, इधर, उधर की बहुत सारी चीजों की खिचिड़ी सी पका देते हैं, लेकिन यदि आप हिंदी भाषा में कर रहे हैं, तो शुद्ध हिंदी में करी, यदि आ का सबसे सुन्दर परिदान साड़ी और जब आपको उद्गोशना करे करते हैं तो लोग आपके आवाज को बाद में सुनते हैं पहले आपके व्यक्तितु से प्रभावेत होते हैं तो आपको अपना वेश भूशा भी उस तरह की होनी चाहिए आपके पास वोकिबलरी कि कुछ पंक्तिया अगर आप हमारे दर्सकों को सुनाना जाएं मैं इस वक्त तो नहीं सुना पाऊंगी अभी आपकी बच्ची क्या करते हैं मेरी बच्ची 24 साल की उसके उम्र हो गई है और मास कम्म्नुकेशन में उसने ग्रेजुशन किया और इंटीरियर में जो लोगों घरुंदों को आशियानों को साजाने का काम होता है जो आजकल बिल्कुल ग्रीनरी का बहुत कॉंसेप्ट है तो उसमें लेंड्सकेपिंग का कारेव करती है अपने प्रोजेक्ट के बच्चे भी आपके पद्चिन पचलने का प्रियास कर रही है कि आप मन्चुद गोशिक कर रहे हैं तो उसकी रूची और कोई क्षे पेश्सक्र में हो तक है हर्षां के अलिये कि से लेकिन होय है प्रदेर में प्रदेश की सारी बेटीकों के लिए कहना चाहूंगी कि बेटि बेटि शुब कामनाएं हैं बेटियां पावंद दूाएं हैं जिनमें खुद भगवा बेटियां वो बंदनाए हैं इंदी दिवस पर कुछ पंक्तियां गुनुगना दीजे इंदी इस वक्त में पंक्तियां सुनाने का मेरा बिल्कुल मन नहीं है अभी तो मुझे कुछ भी याद नहीं आ रही है कि खेलों में कभी रूची रही बच्पन में अब आप पूछ रह बेलों में हैं आप पुछेंगे बहुत सारी चीजों में तो मुझे बोलाने चाहिए आज हिंदी देवस है लेकिन गालिप का एक शेर याद आ रहा है हजारों ख्वाहिशें दिल में हर ख्वाहिश पर दम निकले बहुत निकले मेरे अर्मा लेकिन फिर भी कम निकले तो आपको पर्दे के पिछे सुनाई देती है पर्दे के पिछे इसलिए कह रहा हूँ कि जो आवाज आती है तो आपको पता नहीं होता आवाज किस नारी की है किस महिला की है जैसंकर प्रसाद की कुछ पंग्तिया नारी तुम सर्दा हो विश्वास रजत नग पकतल में प प्रप्रभी まıs जरोर पाली एक कॉभी आपके पास होना चाहिए वो शौक आपको गंबीर बिमारी हो अगर आपका कोई सोक हो जाहे आपका पाक कला का हो चाहे आपका बागवली नाको चाहे आपका अभी नय हसे बनाया है ऐसे रिष्टे बनाईए, ये शौक पालिए, खुशियों को बांटिए, बिखेरिए, देखिए, बदले में आप पाएंगे बहुत सारी खुशिया, तो आप अपने शौक को जरूर जिन्दा रखें, मुझे नरत्य करने का भी बहुत शौक है, और कोरोना के दोरान बहुत सा होती है, तो बेंगॉली है, उसका नाम सौमिता है, लेकिन मैंने उससे नाम दिया है, राधा, राधा हमेशा मेरे साथ होती थी, और कोरोना के दोरान बहुत सारे नरत्य, जब मैं उदास होती थी, कोरोना में अकेले होते थे घरों में, तो वो कहती थी, आईए, नरत्य करे वह वीडियो बनाती थी और जिस तरह से मैंने फेस्बूग पर नाले, लोकों की नत्य करने के शौक फिर से जिन्दा हो अब जिन्दा दिल व्यक्ति से जुरूर जुड़िये, एसे व्यक्ति तो ऐसे जुरूर जुड़िये, ऐसे संगर्स के बाद, फेस्बूक पर क्या इडि नाम है? फेस्बूक पर आप देख सकते हैं जोती जूशी और जोती जूशी जैपुर आप डालेंगे उद्गोशी का के रूप में बहुत सारे मेरे जो संचालन कारे हैं, वो सारे के सारे आपको फेस्बूक पर मिल जाएंगे, और जो लोग उद्गोशना का शौक रखते हैं, मन चलन का शूक रखते हैं। शाहिद उसमें से कुछ उनको मिल जाए। मैं आपको एक कवितर जरूर आज यहां साजा करना चाहूंगी मेरे साथी तुम जियो मुझको भी जीने दो मत भेदों के आंगन में मन भेदों की घास उभर आई है इसे छील कर सह अस्तित की फुलवारी में पेम भाव का कुसुम खिला कर जीवन की रंगी इन बहारों में उढ़ने दो मेरे साथी तुम जियो मुझको भी जीने दो क्षण भंगुर जीवन की बूने तप्त तवे पर गिर उढ़ने वाली हैं इन्हें रोक कर अपने उर की सीपी में तेरे मेरे अमिट संबंधों का मोती बनने दो मेरे साथी तुम जीओ मुझको भी जीने दो जीओ और जीनो देखा इतने सारे बच्चे आज जो सम्मानित हुए हैं आपने देखा होगा आज कल एक अलग ही दौर चल पड़ा है अंग्रेजी मीडियम स्कूल है खुली है बहुत सारे बच्चे हैं माता पिता सिर्फ और सिर्फ इसलिए चिंतित रहते हैं कि वह बच्चे को डॉक्टर बनाना यह कॉंसेर्प आपने देखा पैरेंट्स मिटिंग में जब माता पिता जाते हैं बच्चे के वह एक अलग ही माहल होता है को उत्सा और खुशी का महल नहीं होता बड़ा मूं उत्रा हुआ होता बच्चे का भी माता पिता का भी और मैंने कुछ अभिवावकों के लिए कु नहीं है शामेर खेलता है सपने बुनता है जिद करता है और कर डालता है बातें समझदारी की भी कभी कभी और हाँ पढ़ता भी है पर उतना जितना जरूरी लगे या जरूरत लगे जितनी कह सकते हैं पढ़ने में साधारन है वो मैं नहीं जाती उसकी टेस्ट कॉपी देखने इसलिए नहीं कि मुझे शिकायत है उससे बलकि कोफ्त होती है मुझे स्कूल की सीडियों से उतरते साथ नीचे घसीडते बच्चे को इसके उसके अंक पूछते किसी के मम्मी या पापा को देखका कितने मैथ्स में और कितने मैस में सुन-सुन कर तो लगता है तीन नंबर जो कट गए वही सब कुछ थे शायद मुझे नहीं लगता अच्छा देखना निर्जीव कौपियों के पीछे बैठी टीचर साथ में घिगियाते पालक नाइन एंडे हाफ जैसी गला काट बातें करते पगले से पगलाए पालक मुझे नहीं लगता अच्छा जाना उसका साई खाने में मुझे नहीं लगता अच्छा देखना स्कूल में सनाटा शमशान का मुझे नहीं लगता अच्छा देखना बच्चों की सिस्किया, रोते हुए बच्चे आखों से टपकती हुई आशों की लड़ी सौरी मम्मे, सौरी मम्मे, सौरी मम्मे अब की बार, अब की बार की हिच्किया मुझे तो अच्छा लगता है देखना गली के छोटे छोटे कुत्तों के पिल्लों के पीछे दोड़ता भागता उंपर बलहारी जाता बचपन मुझे तो अच्छा लगता है देखना चिडियों का अपने चूजों के मुह में दाना डालती चिडिया से प्यार सीखता बचपन दीवारों पर आड़ी टेड़ी लकीरे खीच अपने मन को उकेरता बच्पन बिल्कुल आज की भागदोड की दुनिया में जिस पर बच्चों को टेक्नोलजी से जोड़ा गया मा के आंचल से दूर किया गया केवल अंकों के अधार पर बच्चों को प्यार किया जा रहा है वास्तों में ये कविता जिनोंने सुनाई है अगर आप हिर्दे से सुनोगे तो निशी तोर से आपके आंकों में आंसु बहेंगे किसी कवी ने सची का है भावना में भावना हो तो भावना बेकार है और भावना में भावो तो भाव से बेड़ा पार है भावना होनी जरूरी है बहुत बहुत धन्यवाद भाईया आपकी इस भावना के लिए आपके इस प्यार के लिए आप जो खुशियां बाट रहे हैं बिखेर रहे हैं लोगों में इसके लिए एक बार बुढ़ें आप कर देंगे हमारे साथ राजस्तान की भूमी से एक ऐसा विक्तितु है जिसके आवाज चले जाएंगे ये छोड़ कर हमें लेकिन गूंजती रहेगी इनकी किलकारिया हमें प्रेना देते रहेंगे इनके सब्द हमें प्रेना देती रहेगी इनकी मुस्कान विप्रीत प्रिस्तितियों में विकट प्रिस्तितियों में कटीन प्रिस्तितियों में जिन प्रिस्तितियों में लोग फंदे को पकर लेते है फंदे से जूल जाते हैं ट्रेन के नीचे आ जाते हैं उन प्रस्तितियों में इन्होंने मजबुती के साथ केवल जीना ही नहीं सिखा है जीना भी सिकाया है कि कैसे जिन्दगी जीते हैं एक पती को पती छोड़के चले गए एक बच्चा छोड़के चला गया फिर भी हार नहीं मानी वक्त के सांचे में तो सब डल जाते हैं सांतियो सवानों को खंगाले तो बात बने एक नया कुर्सित निकाले तो बात बने वक्त के सांचे में तो सब डल जाते हैं वक्त को अपने सांचे में डाले तो बात बने यह कहूंगी कि बुलंदियों पर पहुचना कमाल नहीं होता है लेकिन मैं यह कहूंगी कि मैं जुगनू हूँ मुझे जुगनू ही रहने दो चांद तारे तो आँखों में खटक जाते हैं हमारे साथ डॉक्टर जयोती में हम थे बहुत बहुत अबार हमारे चैनल की तरफ से इन्हों ने इतना अमुले समय दिया और निशित तोर पे हम आपकी उजुल बहुत से की और दिरकायू की काम ना करते हैं आपका प्रेम और आपका सानिदे हमें हमेसा मिलता रहे बहुत बह किया ओड़ा हुवतने है कि ना कर दो प्रेंटे ऌनि अजया है सुप्स्क्राइब को एंड़ाज बहुत सब्सक्राइब को अच्छाइब को प्रेंट की अज़्ने को युज तोinate प्लाइब को ई सॉब्सक्राइब को ना काल नो फॉ但 wen Одन स्म शिंकि खरमार सानिदों प्र